गाइस मेरा नाम है Abhishek and welcome to my channel. So आज का वीडियो मैराथन के टॉपिक के ऊपर है। मैराथन एक ऐसा टॉपिक है जिसको मीडिया में उतनी रिकॉग्निशन नहीं मिलती, बहुत कम रिकॉग्निशन मिलती है। और ये बहुत अच्छा स्पोर्ट है, मतलब बहुत फिजिकली डिमांडिंग और बहुत एक्साइटिंग स्पोर्ट है, लेकिन लोगों को इसके बारे में उतना इन्फॉर्मेशन नहीं है। सो, मैंने ये वीडियो में थोड़ा उन लोगों को इन्फॉर्मेशन देने के लिए वीडियो बनाया है और होपफुली आपको भी कुछ नई चीज़ें सीखने को मिलेंगी इस वीडियो से। सो, वीडियो को एंड तक देखिएगा और अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। And yeah thank you, enjoy the video.
तो मैराथन जो होता है वो एक 42 किलोमीटर्स का Race होता है और वर्ल्ड में बहुत सारे ऐसे इवेंट हैं जो कि मैराथन ऑर्गेनाइज करते हैं। जैसे न्यूयॉर्क मैराथन हो गया, बर्लिन मैराथन हो गया, वियना का मैराथन हो गया, स्कैंडिनेवियन मैराथन हो गया, बहुत सारे इवेंट्स हैं ऐसे। और सऊदी अरेबिया भी मैराथन ऑर्गेनाइज करता है और मैराथन को जीतना एक बहुत ही प्रेस्टिजियस चीज़ माना जाता है क्योंकि ह्यूमन एंड्योरेंस का जो असली टेस्ट होता है वो मैराथन करता है। 42 किलोमीटर्स तक एथलीट्स को दौड़ना पड़ता है और फिनिश करना पड़ता है प्लेसिंग होने के लिए। सो, किसका वर्ल्ड रिकॉर्ड है इसमें? सो वर्ल्ड रिकॉर्ड मैराथन का वर्ल्ड रिकॉर्ड मैराथन टाइमिंग है टू आवर्स वन मिनट्स और थर्टी नाइन सेकेंड्स और ये ये टाइमिंग बिलोंग करता है एलुइड किपचोगे को। सो, कौन है एलुइड किपचोगे? एलुइड किपचोगे एक केनियन एथलीट हैं जिनका एज है थर्टी फाइव ईयर्स और उनका हाइट है five feet six inches, weight sixty two K Gs. वो पहले ओलंपिक में सिल्वर मेडलिस्ट भी रह चुके हैं फाइव थाउजेंड और टेन थाउजेंड मीटर्स में और वो बहुत ही फेमस एथलीट हैं एकदम। अभी तो फ़िलहाल तो बहुत ज़्यादा ही फेमस हो गए हैं। उन्होंने बर्लिन में जो इवेंट हुआ था मैराथन का 2018 में, उसमें वर्ल्ड रिकॉर्ड क्रिएट किया टू आवर्स वन मिनट्स और थर्टी नाइन सेकेंड्स का। फिर उसके बाद उन्होंने 2019 में और एक मैराथन दौड़ा 42 किलोमीटर्स का, लेकिन इस मैराथन को स्पॉन्सर किया था नाइकी ने और उनका वेपर फ्लाई शूज़ को प्रमोट करने के लिए नाइकी ने ऑर्गेनाइज किया था ये मैराथन। और उस मैराथन में रनर्स सिर्फ किपचोगे थे। वो नाइकी ने इस इवेंट को इसलिए ऑर्गेनाइज किया था ताकि टेस्ट कर सके कि दो आवर्स से टू आवर्स से कम टाइमिंग में कोई मैराथन दौड़ सकता है या नहीं। और एलुइड किपचोगे ने वन आवर और फिफ्टी नाइन मिनट्स में दौड़ करके फर्स्ट टाइम एक ह्यूमन हिस्ट्री में ऐसा अचीवमेंट किया कि दो टू आवर्स से कम में किसी ने मैराथन को फिनिश किया आज तक। ऑफिशियली ये वर्ल्ड रिकॉर्ड नहीं है क्योंकि और कॉम्पिटिटर नहीं थे, लेकिन एक अनऑफिशियल वर्ल्ड रिकॉर्ड है ये one hour fifty nine minutes का, और ऑफिशियल वर्ल्ड रिकॉर्ड है two hours one minute thirty nine seconds का। दोनों किपचोगे को बिलोंग करते हैं, एलुइड किपचोगे को। सो, किपचोगे को छोड़ के और बहुत अच्छे अच्छे एथलीट है मैराथन में, डेनिस किप्रोतो, विल्सन किपसंग और केनेनिसा बेकेले, ये सब बहुत भयंकर भयंकर एथलीट हैं। देखिए मैराथन जो है वो यूजुअली अफ्रीकन एथलीट्स ने आज तक डोमिनेट किया है मैराथन इवेंट को, और अफ्रीका का भी मेनली दो कंट्रीज़ हैं जहाँ से मैराथन एथलीट्स बहुत ही अच्छे तरीके अच्छे मात्रा में निकल के आते हैं, और वो दो कंट्री है कीनिया और इथियोपिया।
फ़िलहाल अभी जो इन लोगों को छोड़ के और फ़ेमस एथलीट जो हैं मैराथन के, वो हैं मो फारा, जो कि लंदन से हैं और 5000 और 10000 मीटर के medallist gold medallist gold medallist है ओलंपिक के। सो या इन्हीं के बारे में आपको थोड़ा बहुत बताना चाह रहा था। अब मैं नेक्स्ट वीडियो जो बनाऊंगा वो एलियुड किपचोगे के लाइफ स्टोरी के ऊपर, उनका पूरा करियर के ऊपर बनाऊंगा। फिर उसके बाद बनाऊंगा केनेनिसा बेकेले और ये सब एथलीट्स के ऊपर। सो thank you और I'll be back.